हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों को हमारा एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप Adobe Photoshop के अंदर फोटो का Background कैसे रिमूव कर सकते हैं और उसमें आप अपने अनुसार से नया Background को कैसे ला सकते हैं दोस्तों। तो जैसा कि आप अभी देख रहे हैं कि मेरे पास कुछ इस टाइप से दोस्तों फ़ोटो था, उस फोटो का मैंने Background को रिमूव किया दोस्तों, और आप देख रहे हैं कि उसमें मैंने अलग Background इंटरनेट से डाउनलोड कर उसमें देखिए दोस्तों यहाँ पर लगाया है और ये काफ़ी बेहतरीन लग रहा है दोस्तों, क्योंकि देख रहे हैं कि ये मेरा पहले का फोटो था जो कि मैंने मोबाइल से क्लिक किया था फोटो, और ये मेरा फोटो जब मैंने बनाया दोस्तों Background रिमूव कर कर तो इस प्रकार से दोस्तों बनाया फोटो। अगर जो आप भी फोटो इस प्रकार से दोस्तों बनाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि फ़ोटो का Background Change कैसे किया जाता है Adobe Photoshop के अंदर। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं अपना Adobe Photoshop seven point zero को मैं ऑन कर लेता हूं, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा Adobe Photoshop यहाँ पर ओपन हो चुका है। उसमें आप देख रहे हैं कि मैंने दो फोटो को ओपन कर लिया है दोस्तों। आप जिस फोटो का Background को रिमूव कीजिएगा दोस्तों तो उस फोटो को सबसे पहले आपको मोबाइल से क्लिक कर लेना, या फिर अगर जो आपके पास कैमरा तो कैमरा से क्लिक कर लीजिए। और उसके बाद दोस्तों एक आपको अपने पसंद के अनुसार से एक इंटरनेट से Background डाउनलोड करना है दोस्तों। तो जैसा कि देख रहे हैं कि ये मेरा फोटो है दोस्तों और ये मैंने Background को डाउनलोड किया है इंटरनेट से। तो सबसे पहले आप सीखेंगे कि फ़ोटो का Background कैसे रिमूव किया जाता है और एक नया नया Background इंटरनेट से कैसे डाउनलोड किया जाता है। तो उसके लिए मैं चलिए क्रोम ब्राउज़र पर आपको लेकर चलता हूं और फोटो का Background रिमूव कर दिखाता हूं और एक नया Background भी डाउनलोड करना सिखाता हूं। तो उसके लिए चलिए मैं क्रोम ब्राउज़र को जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं यहाँ पर ओपन कर चुका हूँ। उसके बाद आपको सर्च बार पर क्लिक करना है, इसमें आपको लिखना है रिमूव Background, इस पर इसको आपको लिखकर गूगल पर सर्च करना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसका साइट ओपन हो जाएगा रिमूव Background, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना, इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा अपलोड इमेज का, इस पर क्लिक कर कर अपना जो Background रिमूव कीजिएगा उस इमेज को यहाँ पर आपको अपलोड कर देना। चलिए मैं अपना उस इमेज को जैसा कि आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर उसको ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद आपको कुछ टाइम वेट, मात्र एक से दो मिनट वेट कीजिएगा तो आपका Background भी रिमूव हो जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर मेरा फोटो का Background रिमूव होकर तैयार हो चुका है। उसको आपको यहाँ पर डाउनलोड का बटन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर कर अपना फोटो को यहाँ पर डाउनलोड कर लेना, अपने आपका कंप्यूटर में यह फोटो डाउनलोड हो जाएगा। उस उसके बाद चलिए दोस्तों मैं आपको एक अच्छा सा Background डाउनलोड करना सिखा देता हूँ। तो उसके लिए आपको दोबारा से सर्च करना है, यहाँ पर आपको सर्च करना स्टूडियो Background, यहाँ पर आप लिखिएगा स्टूडियो Background, तो इसको आपको लिखकर सर्च कीजिएगा तो इस साइट ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं इस पर आपको यहाँ पर आ जाना है नीचे में स्टूडियो Background इमेज, इस पर आपको क्लिक कर लेना है, या फिर आप चाहें तो नीचे में और भी आप मिल रहा है तो, या फिर आप चाहें तो यहाँ पर इस वाले साइट को भी ओपन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं हाई हाई रेजोल्यूशन, इस पर आपको क्लिक कर कर इस साइट को आपको ओपन कर लेना है।
तो ओपन करने के बाद दोस्तों इस, इसमें आपको बहुत प्रकार का अलग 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 स्टाइल का यहाँ पर देख सकते हैं कि एक background मिल मिल जाता है दोस्तों। तो इसको आप दोस्तों यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद आता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मिल रहा है। अगर जो आपको ये background जैसे कि मान लीजिए ये ये आपको अच्छा लगा तो इस पर आपको राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सेव एज इमेज का ऑप्शन मिल मिल रहा है तो इस पर आपको क्लिक कर कर सेव एज इमेज पर क्लिक कर कर इसको आपको अपने कंप्यूटर में यहाँ से सेव कर लेना। तो ये आपका कंप्यूटर में यहाँ पर सेव हो जाएगा दोस्तों। तो इसमें देखिए आपको बहुत सारा background मिलता है दोस्तों, तो आप अपने अनुसार से इस background को आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने आपको फ़ोटो का background रिमूव करने का तरीका और background डाउनलोड करने का तरीका दोनों तरीका मैं बता चुका हूँ। अब चलिए मैं photoshop पर आपको लेकर चलता हूँ, वहाँ पर जाकर आपको फ़ोटो को डिजाइनिंग यानी कि एडिटिंग करना सिखाता हूँ। तो उसके लिए मैं Adobe Photoshop के अंदर आ चुका हूँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो ये मेरा फ़ोटो आप देख रहे हैं कि मेरा पहले का था दोस्तों, और ये फ़ोटो मैंने जो background जैसा कि आपने देखा उसी पर दोस्तों मैंने ये background को डाउनलोड किया था। तो दोनों फ़ोटो आपको इस इस पर ओपन कर लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों एक काम मैं सीखूंगा, जैसे कि मान लीजिए मैं इस फोटो को ओपन करता हूँ, फाइल पर क्लिक कर लेता हूँ। फाइल पर क्लिक करने के बाद ओपन पर क्लिक करना है और जो फोटो का background आपने रिमूव किया था उसको आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। चलिए मैं उसको भी यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा background रिमूव किया गया फोटो है दोस्तों। तो इसमें आप देखें दोस्तों कि जो इसमें आपको इस इसका क्वालिटी और इसका क्वालिटी में आपको काफ़ी डिफरेंट नज़र आ रहा है। इसमें आपको क्वालिटी आप काफ़ी अच्छा रहेगा दोस्तों, जो कि आपका ओरिजिनल फोटो रहेगा, और जो आपने background रिमूव किया था दोस्तों उसका क्वालिटी काफ़ी ख़राब हो जाता है। लेकिन इस क्वालिटी को हमको ठीक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम सीखेंगे। तो उसे ठीक करने के लिए दोस्तों आपको जो फोटो था उस इस पर आपको क्लिक करना है। ये मेरा ओरिजिनल फोटो, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको क्रॉप टूल को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको क्लियर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फ्रंट इमेज वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, जैसा कि आपने देखा। उसके बाद दोस्तों आपको क्रॉप टूल को सिलेक्ट ही रखना है और इस वाली इमेज पर आ जाना जो background आपने रिमूव किया था। उसके बाद आपको अपने क्रॉप टूल को इसको इस तरीका से सिलेक्ट कर लेना है पूरा इमेज को, और उसके बाद यहाँ पर आपको टिक आउट कर देना है। टिक आउट कीजिएगा दोस्तों तो आपका फोटो कुछ इस प्रकार से जूम हो जाएगा। जूम होने के बाद दोस्तों अब देखिए अब कैसे हम फोटो का क्वालिटी को अच्छा तरीका से करते हैं। तो उसके लिए आपको दोबारा से इस इमेज पर क्लिक करना है। इसमें आपको कंट्रोल ए बटन सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको कंट्रोल सी बटन को प्रेस करना है और उसके बाद आपको इस वाले इमेज पर लाकर कंट्रोल प्लस we button को प्रेस कर देना है। उसके बाद दोस्तों इतना काम करने के बाद दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर दो लेयर ओपन हो चुका है दोस्तों। अगर जो आपके कंप्यूटर में ये लेयर पैनल शो नहीं कर रहा दोस्तों दोस्तों तो आपको यहाँ पर विंडो पर क्लिक करना है और इसमें आपको लेयर वाले ऑप्शन को टिक कर कर दीजिएगा तो आपका यहाँ पर लेयर पैनल शो करेगा दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे वाले लेयर पर आ जाना लेयर जीरो पर, और उसमें आपको कंट्रोल बटन को प्रेस कर कर इस पर आपको क्लिक करना है। तो देख सकते हैं कि फोटो में एक सिलेक्शन बन जाएगा। उसके बाद आपको लेयर वन पर क्लिक करना है और अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट आई बटन को प्रेस करना है और डिलीट बटन को प्रेस कर देना है।
तो देख सकते हैं कि फ़ोटो का background यहाँ पर रिमूव हो जाएगा। और जो फोटो का क्वालिटी इसमें था दोस्तों, जो फोटो का क्वालिटी आपका ओरिजिनल फोटो में रहेगा वही क्वालिटी आपको सेम जो background रिमूव किया था दोस्तों उसमें आ जाएगा, यानी, यानी कि दोनों का क्वालिटी यहाँ पर सेम हो चुका है दोस्तों। उसके बाद आपको control plus D button press कर कर डी सिलेक्शन कर लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा फोटो बनकर तैयार हो चुका है। तो ये दोनों फोटो को आपको टिक कर देना है दोनों लेयर को, और अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ ई बटन को प्रेस कर कर इसको एक मर्ज करना है, यानी कि इसमें इसको ग्रुप में बना लेना है। और इस फोटो के इसको आपको यहाँ से क्रॉप कर देना है। क्रॉप करने के बाद दोस्तों अब चलिए आप दोनों काम मैं करता हूँ। तो आप उस फोटो को ओपन कर लीजिएगा दोस्तों जो आपने background आपने डाउनलोड किया था। तो चलिए मैं तो ओपन कर चुका हूँ और इसको यहाँ पर लाता हूँ और अब, अब मैं मूव टूल को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस वाले फ़ोटो को पकड़कर यहाँ पर ला करके इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। देख सकते हैं कि ये फोटो यहाँ पर मेरा नया background पर आ चुका है। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करता हूँ, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस टी बटन को प्रेस कर लेता हूँ। उसके बाद देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर इसको इसका एक चारों तरफ से रेंज बन जाएगा जिस, जिसकी सहायता से आप फोटो को बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो मैं नीचे से फोटो शिफ्ट, शिफ्ट बटन को प्रेस कर कर मैं फ़ोटो को यहाँ पर छोटा कर लेता हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा बड़ा था। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों मैं फ़ोटो को यहाँ पर छोटा कर लेता हूँ और बीचों बीच के सेंटर में जहाँ पर भी आपको एडजस्टमेंट ठीक लगा दोस्तों वहाँ पर आपको फ़ोटो को रखना है और उसके बाद यहाँ पर आपको टिक आउट कर देना है। तो देख सकते हैं कि आपका फ़ोटो का जो background था वो अच्छी प्रकार से रिमूव हो चुका है और मेरा जो क्वालिटी था दोस्तों वो भी यहाँ पर सेम ही है। यानी कि इस प्रकार से दोस्तों आप किसी भी फ़ोटो को background रिमूव कर कर एक नया background डाउनलोड कर कर उसमें कुछ इस टाइप से दोस्तों फ़ोटो को बना सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि मैंने आपको एक अच्छा सा तरीका बता चुका हूं दोस्तों, फोटो का क्वालिटी यहाँ पर अच्छे अच्छे प्रकार से यहाँ पर बन जाता है photoshop के अंदर। और आप कुछ चाहें तो इस प्रकार से दोस्तों नया background डाउनलोड कर कर आप फोटो को इस प्रकार से दोस्तों बना भी सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, इस फोटो को सेव कर लेता हूँ। सेव करने के लिए दोस्तों आपको फाइल पर क्लिक करना है। फाइल पर क्लिक करने के बाद आपको सेव एज पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर फाइल नेम दे देना जो भी आप देना चाहते हैं अपना फ़ोटो का। और फॉर्मेट में दोस्तों आपको यहाँ पर जेपीजी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव एज कर देना है। तो आपका यह ओके कीजिएगा तो आपके कंप्यूटर में यह फ़ोटो सेव हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको दोनों फ़ोटो को ऑन कर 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 दिखाता हूँ। जो फ़ोटो मेरा पहले का था और जिस फ़ोटो का मैंने background रिमूव किया दोस्तों वो दोनों फ़ोटो को मैं आपको ओपन कर कर दिखा देता हूँ। तो चलिए मैं अपना लोकेशन से मैं दोनों फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ और आपको दोनों फ़ोटो को ओपन कर कर दिखा देता हूँ। ये मेरा फ़ोटो पहले का था जैसा कि आपने देखा था, और अब मैं दिखाता हूँ जो फ़ोटो मैंने background रिमूव कर कर हुआ उस फ़ोटो को भी यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि दोनों फ़ोटो यहाँ पर मेरा ओपन हो चुका है और दोनों फ़ोटो के अंदर जो क्वालिटी है दोस्तों वो सेम ही है दोस्तों। जैसा कि आपने सीखा कि क्वालिटी को हम आप कैसे एक, एक ही साइज से ला सकते हैं। तो देख सकते हैं कि दोनों फ़ोटो का जो भी क्वालिटी है दोस्तों वो एक ही तरह से आपको दिख रहा है और ये काफ़ी बेहतरीन तरीका से मैंने कर कर दिखाया दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अगर जो वीडियो आपको ठीक लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि वो भी कुछ इस टाइप से दोस्तों फोटो का background change करना सीख सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।